देखो बच्चो एक्सराइस 2.2 राइड़ सिंप्लेस फॉर्म और उसका 7 वेड़ो में हम लोगों ने सारे और आगे के क्वेश्चन डिसकस किये जो क्वेश्चन में पहले करवा चुका हूं उसको मने एक दो क्वेश्चन को स्केप किये थे सिंप्लेस फॉर्म के लिए अगर हम लोग आगे बढ़े तो 1-cosx, 1-cosx इसका फॉर्मिला होगा 10-square x by 2 इसका फॉर्मिला क्या होगा 10-square x by 2 आगे भी एक वीडियो में मैंने बटाया था कि square root of x square हो कि इसके बराबर होता है mode of x तो mode 10x by 2 अब number mode से निकलता है तो positive है या negative है तो इसकी discussion के लिए मेरे पास x का domain है तो 0 less than x less than pi x by 2 है तो 2 से divide करो pi by 2 तो मैं बूल सकता हूँ कि x by 2 lies between 0 to pi by 2 first coordinate, first में all trigonometric function positive है so one can write over here 10 inverse of 10 x by 2 of course आपका जो x by 2 है वो कहां पहे है between 0 to pi by 2 which is a subset of minus pi by 2 to pi by 2 अगर मैं unit circle draw कर के आपको दिखाओ तो मेरा जो x by 2 है वो यहां पहे है और minus pi by 2 to pi by 2 यह means you can x by 2 belong to minus pi by 2 to pi by 2 you can cancel this 10 and 10 inverse सबका जो correct answer हो जाएगा वो x by 2 10 tan inverse को cancel कर दो x by 2 0 to pi by 2 के बीच में वो किसका इतना जो इतना पूर्सन है वो यह पूरे का subset होई जाएगा इसके लिए मैं यह symbol डाला है वो किसका डाला है subset का मतलब और x by 2 अगर और जंग से लिखना है तो x by 2 belong to open interval minus pi by 2 to pi by 2 इसको 1 बोल सकते है इसको 2 और फिर आप लोग लिख सकते है कि from 1 and 2 अब यह आपका निकल के answer आएगा तो आपका जो answer हो जाएगा वो क्या होगा अब झाउ़ा है कि अब आपका उब है कि अब इसको तोदिया है करें लिए हुआर कर दोगने हैं कोरेंगर सब्सक्राब